नमस्ते, मैं manju kumari. आज आप लोगों को स्पर्श भागवन class nine का पाठ धर्म की आड़ का मैं प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ। एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इससे पहले मैं इसका फुल summary और इसका फुल एक्सप्लेनेशन भी बनाई हूँ। उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। Class nine, class ten, Sparsh, Sanchayan, Kritika, Kshitij का मैं लगभग सारा चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। उसका क्वेश्चन आंसर भी बनाई हूँ, उसका summary भी बनाई हूँ, उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। और अभी मैं आप लोगों को धर्म की आड़ का प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ। तो इसका पहला प्रश्न है, चलते पुर्जे लोग धर्म के नाम पर क्या करते हैं? तो इसका आंसर है, चलते पुर्जे लोग धर्म के नाम पर लोगों को बेवकूफ़ बनाकर अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। मतलब चलते पुर्जे लोग कौन होते हैं? जो चालाक होते हैं, जो धूर्त होते हैं, जो अपना काम निकालना चाहते हैं, वैसे लोगों के बारे में बोला गया है कि वे लोग क्या करते हैं, दूसरे को साधारण लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। वे चाहते हैं कि उनका नेतृत्व कायम रहे और उनका प्रभाव बने रहे। मूर्ख लोगों को वे गुमराह करके उसे धर्म के नाम पर बेवकूफ़ बनाते हैं और उनकी शक्तियों का दुरुपयोग करते हैं। आगे लेखक दूसरा क्वेश्चन लेखक बता रहे हैं, चालाक लोग साधारण आदमी की किस अवस्था का लाभ उठाते हैं अथवा धूर्त किस बात का अनुचित लाभ उठाते हैं? तो इसका आंसर है, चालाक आदमी साधारण आदमी की धर्म के प्रति अटूट आस्था का लाभ उठाते हैं। मतलब साधारण आदमी धर्म के मूल तत्वों को नहीं जानते हैं और धर्म के नाम पर ही वे लोग किस तरह से आपस में जो है लड़ लड़ते हैं और एक दूसरे के खून के प्यासे भी बन जाते हैं। वे अपने स्वार्थों की पूर्ति करने के लिए ऐसे आस्थावान धार्मिक लोगों को मरने मारने के लिए छोड़ देते हैं और अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। साधारण लोग क्या होते हैं, धर्म के मूल तत्व को नहीं समझ पाते हैं और आपस में ही वे लोग किस तरह से जो है एक दूसरे को कत्ल कर देते हैं और उसका वे लोग क्या करते हैं, फ़ायदा उठाते हैं। आगे प्रश्न है, आने वाला समय किस प्रकार के धर्म को नहीं टिकने देगा? तो इसका आंसर है, जो लोग धर्म के प्रति दिखावा मात्र करके लोगों को आपस में लड़वाते हैं, आने वाला समय उन्हें नहीं टिकने देगा।
क्योंकि इन लोगों के पास इंसानियत नहीं है। इसलिए आने वाला पीढ़ी इस बात को पूरी तरह से समझ गया है कि किसमें इंसानियत है और किसमें इंसानियत नहीं है। आगे प्रश्न है, कौन सा कार्य देश की स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाएगा? तो इसका आंसर है, देश की आज़ादी के लिए किए जा रहे प्रयासों में मुल्ला, मौलवी और धर्माचार्यों की सहभागिता को देश के स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाएगा। लेखक के अनुसार धार्मिक व्यवहार से स्वतंत्रता की भावना पर चोट पहुंचता है। मतलब क्या होता है, कभी कभी वे लोग दिखावा में दिखाते हैं कि हम धर्म के नाम पर यह काम कर रहे हैं, लेकिन उसके पीछे उसका स्वार्थ रहता है। यह इसके जो है विरुद्ध समझा जाएगा। आगे लेखक क्वेश्चन है, पाश्चात्य देशों में धनी और निर्धन लोगों में क्या अंतर है? तो इसका आंसर है, पाश्चात्य देश मतलब विदेशों में धनी लोगों के पास पैसे पैसे हैं और ऊंची ऊंची इमारतें हैं, सुख सुविधा है, तो वे लोग क्या करते हैं, धन के बल पर गरीबों का शोषण करते हैं और बड़े बड़े अट्टालिकाएं महल बना लेते हैं और गरीब लोगों को कुछ ही पैसे मिलते हैं और उसका मजाक भी उड़ाया जाता है। गरीब लोग रोटी के लिए संघर्ष करते हैं और झोपड़ियों में रहते हैं। आगे प्रश्न है, कौन से लोग धार्मिक लोगों से अच्छे हैं? तो इसका आंसर है, नास्तिक लोग जो किसी धर्म को नहीं मानते। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि नास्तिक लोग जो धर्म को नहीं भी मानते हैं, लेकिन उसके अंदर अगर आचरण अच्छा है, उसका व्यवहार अच्छा है, अगर वह निस्वार्थ भाव से किसी के को सेवा कर रहा है, अगर किसी के दुखी होने से दुखी होता है, दीन दुखियों का मदद करता है, तो ऐसे लोग धार्मिक लोगों से भी अच्छा। ऐसे लोग जो पूजा पाठ करते हैं, अपने आप को धार्मिक कहते हैं, उन लोगों से ये लोग कहीं अच्छे हैं। वे सदा दूसरों के सुख दुख में एक दूसरे का साथ देते हैं। दूसरी ओर धार्मिक लोग एक दूसरे को धर्म के नाम पर लड़वाते हैं। आगे प्रश्न है जो कि पचास साठ शब्दों में रहेगा, तो इसका प्रश्न नंबर वन है, धर्म और ईमान के नाम पर किए जाने वाले भीषण व्यापार को कैसे रोका जा सकता है? तो इसका आंसर है, अमीर और चतुर लोग अपने स्वार्थ के लिए साधारण लोगों को अपने चंगुल में फंसाते हैं। ये लोग धर्म के नाम पर मर मिटने को भी तैयार हो जाते हैं। धर्म और ईमान के नाम पर चारों तरफ दंगे फसाद किए जाते हैं। कुछ स्वार्थी आदमी धर्म के नाम पर लोगों को आपस में लड़वाते हैं। अपने निजी स्वार्थ स्वार्थों के लिए आम आदमी के प्राण तक भी ले लिए जाते हैं। इसको रोकने का उपाय यह है कि लोगों को उन आदमियों और धर्म की सही शिक्षा के लिए जानकारी दिया जाए। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि साधारण आदमी को धर्म का मूल तत्व समझाया जाए कि असली मूल तत्व क्या है, मानव धर्म सर्वोपरि है और इस बात को अगर वह जानेंगे तो आपस में सब प्यार की भावना से रहेंगे। लोगों को समझाया जाए कि दंगा करके खून बहाने वालों का कोई धर्म नहीं होता है। इन लोगों के ऊपर सख्ती से पेश आने से ही दंगा फसाद को रोका जा सकता है। आगे प्रश्न है, बुद्धि की मार के संबंध में लेखक के क्या विचार हैं? तो इसका आंसर है, बुद्धि की मार से लेखक का अर्थ है बुद्धि पर पर्दा डालकर उसका दुरुपयोग करना। मतलब लोगों की बुद्धि में ऐसे विचार भरना कि वे उनके अनुसार काम करें। धर्म के नाम पर, ईमान के नाम पर लोगों को एक दूसरे के खिलाफ भड़काया जाता है। लोगों की बुद्धि पर पर्दा डाल दिया जाता है, उनके मन में दूसरे धर्म के विरुद्ध जहर भरा जाता है। इसका उद्देश्य खुद का प्रभुत्व बना बढ़ाना है और किस तरह से पर्दे में छिपकर ये लोग और सामाजिक तत्व जो होते हैं वे सीधे साधे लोगों को किस तरह से अपने चंगुल में फंसाते हैं, इसमें उजागर किया गया है। आगे प्रश्न है, लेखक की दृष्टि में धर्म की धर्म की भावना कैसी होनी चाहिए? तो इसका आंसर है, लेखक के अनुसार धर्म के विषय में मानव को स्वतंत्र होना चाहिए। उन्हें जो भी धर्म अपनाना है उसे सहज तरह से अपनाने देना चाहिए। हर व्यक्ति आज़ाद आज़ाद हर व्यक्ति के अंदर आज़ादी की भावना होनी चाहिए। वह जो धर्म को अपनाए वह अपना सकते हैं। कोई किसी की स्वतंत्रता में बाधा नहीं खड़े खड़ी करें। धर्म का संबंध हमारे मन से, ईमान से, ईश्वर और आत्मा से होना चाहिए। वह मन को शुद्ध करके करने का मार्ग होना चाहिए। अपने जीवन में ऊंचा उठाने का साधन होना चाहिए, दूसरे को कुचलने का नहीं। आगे प्रश्न है, महात्मा गांधी के धर्म संबंधी विचारों पर प्रकाश डालिए। तो इसका आंसर है, महात्मा गांधी अपने जीवन में धर्म को महत्वपूर्ण स्थान देते थे। उनके अनुसार धर्म का अर्थ है ऊंची भावना। हर कदम वे धर्म को हर कदम पर वे धर्म को मानते थे, परंतु उनके लिए धर्म का अर्थ था ऊंचे विचार तथा मन की उदारता। वे कर्तव्य पक्ष पर जोर देते थे। वे धर्म के नाम पर हिंदू मुसलमानों की कट्टरता के फेर में कभी भी नहीं रहते थे। एक प्रकार से वे कर्तव्य धर्म की रक्षा करना ही उनका कर्तव्य था। आगे प्रश्न है, सबके कल्याण हेतु अपने आचरण को सुधारना क्यों आवश्यक है?
तो इसका आंसर है, व्यक्ति को ढोंग और आडंबर में विश्वास नहीं रखना चाहिए। जब तक हम स्वयं का आचरण ठीक नहीं रखेंगे, दूसरे लोगों को उस उसकी प्रेरणा हम नहीं दे सकते हैं। समाज में उदाहरण बनने के लिए हमें स्वयं का आचरण सुधारना होगा। मानव मात्र की भलाई तभी हो सकती है जब हम निजी स्वार्थ को छोड़कर पूरे समाज की भलाई के बारे में सोचें। हमेशा शुद्ध आचरण रखना चाहिए और खुद का को सुधारने का प्रयास करना चाहिए। आगे प्रश्न है, आशय स्पष्ट कीजिए। तो इसका पहला है, उबल पड़ने वाले साधारण आदमी का इसमें केवल इतना ही दोष है कि वह कुछ भी नहीं समझता बूझता और दूसरे लोग उसे जिधर जोत देते हैं उधर जोत जाता है। तो इसका आंसर है कि साधारण आदमी को सोच सम, सोचने समझने की शक्ति छिन्न होती है। वह कोई भी निर्णय आसानी से नहीं ले ले पाता है, क्योंकि वे धर्म का मूल तत्व नहीं समझ पाता है। मानव धर्म ही सर्वोपरि है, इस बात को वे लोग नहीं समझ पाते हैं। उन लोगों जो हमारे देश में जो धार्मिक पुस्तकें हैं उसका वे अध्ययन नहीं किए रहते हैं। रामायण, गीता, महाभारत, वेद, उपनिषद में क्या कहा गया है इस बात को वे नहीं जान पाते हैं। और जो छोटी सी बात होती है उसी बात पर वे लोग एक धर्म को लेकर ही लग, जिधर उनको भेज लड़ने के लिए कह दिया जाता है उसी बात पर वे लोग अड़ जाते हैं। आगे प्रश्न है, यहाँ है बुद्धि पर यहाँ है बुद्धि पर पर्दा डालकर पहले ईश्वर और आत्मा का स्थान अपने लिए लेना और फिर धर्म, ईमान, ईश्वर और आत्मा के नाम पर अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए लोगों को लड़ाना भिड़ाना। तो इसका आंसर है, भारत में धार्मिक नेता लोगों की बुद्धि का धार्मिक नेता लोग लोगों साधारण लोगों की बुद्धि पर पर्दा डालते हैं। पहले वे अपने प्रति अंधश्रद्धा उत्पन्न करते हैं, मतलब यही कहते हैं कि हम ईश्वर हैं, मेरी पूजा करो। और धर्म साधारण लोग जो होते हैं वे धर्म के मूल तत्व को नहीं समझ पाते हैं और उन्हें ईश्वर समझने लगते हैं। लोग उन्हें ईश्वर, आत्मा और धर्म का पूज्य प्रतीक मान बैठते हैं। जब लोगों की श्रद्धा उन पर जम जाती है तो वे ईमान, धर्म, ईश्वर या आत्मा का नाम लेकर उन्हें दूसरे धर्म वालों से लड़वाते फिराते हैं तथा अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। आगे प्रश्न है, अब तो आपका पूजा पाठ ना देखा जाएगा, आपकी भलमनसाहत की कसौटी केवल आपका आचरण होगी। तो इसका आंसर है, इस उक्ति का अर्थ है कि आने वाला समय में किसी मनुष्य के पूजा पाठ को नहीं देखा जाएगा, उसके व्यवहार को देखा जाएगा। वह किस तरह का व्यवहार करता है, उसका आचरण कैसा है, वह उसके अंदर सदाचार की भावना है कि नहीं है, इस बात को देखा जाएगा।
और इस उस समय यह नहीं देखा जाएगा कि आपने कितना पूजा पाठ किया, कितना आप दान किए, यह नहीं देखा जाएगा। इसमें केवल उसका शुद्ध आचरण देखा जाएगा कि वे दीन दुखियों का कितना मदद करते हैं, समाज और देश के लिए क्या उनकी सोच है और उनके अंदर कितना उदार तत्व है। आगे प्रश्न है, तुम्हारे मानने से ही मेरा ईश्वरत्व कायम नहीं रहेगी, दया करके मनुष्यत्व को मानो, पशु बनना छोड़ो और आदमी बनो। इसका आंसर है, लेखक यहाँ कहना चाह रहे हैं कि अगर आपको ईश्वर पर विश्वास है, अगर आप आपको ईश्वर से प्रेम है तो आप मनुष्य बनिए, मनुष्य बने। मनुष्य बनने से का अर्थ है कि लेखक यह कह रहे हैं कि अगर आपके अंदर मनुष्यत्व की भावना होगी और तो मनुष्यत्व की भावना रहने से ही समाज देश का विकास हो सकता है, तभी जो है मनुष्य मनुष्य सही अर्थ में कहला सकते हैं। आदमी बनो और पशु वाला आचरण त्याग दो। यहाँ पर लेखक यह कहना चाह रहे हैं कि आदमी का जो आचरण होता है उस आचरण पर चलना चाहिए, पशु के जैसा कभी भी व्यवहार नहीं करना चाहिए। आशा यह है कि धर्म के नाम पर कट्टरता को त्याग दो और मनुष्य के साथ उदारता पूर्वक सहयोग और स्नेह के साथ व्यवहार करो। आगे प्रश्न है, लेखक गणेश शंकर विद्यार्थी जी ने किस उद्देश्य और सामाजिक व्यक्तियों को बेनकाब किया है? धर्म की आड़ पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। तो इसका आंसर है, गणेश शंकर विद्यार्थी ने लोगों को धर्म के नाम पर किए जा रहे खून खराबे को रोकने के लिए असामाजिक व्यक्तियों को बेनकाब किया है। उनके अनुसार जो लोगों को धर्म के नाम पर इकट्ठा करते हैं, उनके मन में आस्था जगाते हैं और फिर दूसरे धर्मों के विरुद्ध उन्हें मरने मारने के लिए छोड़ देते हैं, वे वास्तव में असामाजिक हैं। यह असामाजिक तत्व ऐसा करते हैं। आम लोगों को उनके छिपे हुए उद्देश्य के प्रति सावधान रहना चाहिए। यदि उन्होंने उनकी धूर्तता को न समझा तो वे समाज को आपस में लड़ाएंगे और अपनी मनमानी चलाएंगे। आगे प्रश्न है, धन की मार और बुद्धि की मार में क्या अंतर है? लेखक ने किसे अधिक खतरनाक माना है? तो आंसर है, लेखक के अनुसार धर्म की मार का प्रयोग पश्चिमी देशों में हुआ करता है। वहाँ पर धर्म के बल पर गरीब लोगों का शोषण होता है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो है फिर थोड़े से धन के लालच में गरीब लोगों को अपने व्यवसाय में जोत दिया जाता है। एक एक प्रकार से उन्होंने धन के माध्यम से करोड़ों गरीब लोगों पर शासन किया है। बुद्धि का मार मतलब यह है कि धन की मार से भी अधिक खतरनाक बुद्धि की मार है। यहाँ पर धर्म के नाम पर बुद्धि पर पर्दा डाल दिया जाता है और अपने आप को धार्मिक कहकर सीधे साधे लोगों की आंखों में धूल झोंका जाता है। मूर्ख लोग अपनी बुद्धि बंद करके उनके अनुयायी बन जाते हैं। अब वे धार्मिक लोग जैसा भी चाहते हैं वे उनका बल बढ़ाते हैं। वे सचमुच उनके गुलाम बन जाते हैं। उनकी सोचने की शक्ति समाप्त हो जाती है। स्पष्ट रूप से बुद्धि की मार धन की मार से अधिक खतरनाक है। आगे प्रश्न है, गणेश शंकर विद्यार्थी ने धार्मिक लोगों को मूर्ख क्यों माना है? क्या धार्मिक लोग मूर्ख होते हैं? इस आंसर है, गणेश शंकर विद्यार्थी के अनुसार धार्मिक लोग जो ढोंग करते हैं, जो अपने आप को दिखावा करते हैं, वे लोग मूर्ख होते हैं। वे धर्म के नाम पर आंख बंद कर लेते हैं। वे धर्म गुरुओं, संतों, मुल्ला मौलवियों के खरीदे हुए गुलाम बन जाते हैं। यदि उनके धार्मिक नेता कह दें कि उनका मजहब खतरे में है तो वे अंधे बनकर धर्म युद्ध करने को भी तैयार हो जाते हैं। फिर वे अपनी जान की परवाह भी नहीं करते। वे दूसरे धर्म से लड़ते लड़ते शहीद होने में गौरव महसूस करते हैं। एक प्रकार से वे मूर्ख हैं। वे समझ नहीं पाते कि उनके धार्मिक नेता उन्हें धर्म के नाम पर लड़ा रहे हैं। आ, मेरे विचार से सभी धर्मप्रिय लोग मूर्ख नहीं होते। वे केवल धर्म के तत्वों में विश्वास रखते हैं, धार्मिक झगड़ों में नहीं उलझते। इसलिए सभी धार्मिक लोगों को मूर्ख कहना बिल्कुल गलत और भ्रामक है। आगे प्रश्न है, धर्म की उपासना कैसी होनी चाहिए? तो इसका आंसर है, लेखक के अनुसार धर्म की उपासना निजी मामला है। जिसे जिस धर्म में श्रद्धा है उसे उस धर्म को मानना चाहिए, किंतु दूसरे दूसरों को भी अपने अपने धर्म को मानने की छूट देनी चाहिए। धर्म का संबंध अपनी आत्मा, ईश्वर, मन और ईमान से है। इसका किसी अन्य धर्म से लेना देना नहीं है। आगे प्रश्न है, धर्म किस बात का साधन होना चाहिए? तो आंसर है, लेखक के अनुसार धर्म अपनी आत्मा को शुद्ध और ऊंचा करने का साधन होना चाहिए। आगे प्रश्न है, चलते पुर्जों से क्या तात्पर्य है, उनके लिए सुगम क्या है? इसका आंसर है, चलते पुर्जों का आशय है चालाक और धूर्त। उनके लिए भोले भाले लोगों को धर्म के नाम पर आपस में लड़वाना सुगम होता है। आगे प्रश्न है, विभिन्न धर्मों का पारस्परिक संबंध कैसा होना चाहिए? तो इसका आंसर है, विभिन्न धर्मों में आपसी संबंध और विरोध का होना चाहिए। किसी एक धर्म को दूसरे धर्म की राह रोकने का अधिकार नहीं होना चाहिए। ईश्वर कैसे लोगों से प्यार करता है? तो आंसर है, लेखक के अनुसार ईश्वर ऐसे लोगों को प्यार करता है जो नास्तिक होते हुए भी एक दूसरे के सुख दुख का ख्याल रखते हैं, जो सदाचारी होते हैं और दूसरों की आस्था से स्वार्थ सिद्ध नहीं करते हैं। आगे प्रश्न है, हमारे देश में किस बात का जोर है? तो आंसर है, हमारे देश में धर्मों का जोर है। लोग बिना सोचे समझे किसी अन्य के बहकावे में आ जाते हैं और उनके इशारे पर कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। आगे प्रश्न है, कैसा व्यक्ति सच्चा धार्मिक है? तो आंसर है, लेखक के अनुसार सच्चा धार्मिक वह है जो सदाचार और शुद्ध आचरण पर बल देता है, ऊपरी ढोंगों पर नहीं। आगे प्रश्न है, भलमनसाहत की कसौटी क्या मानी गई है? तो आंसर है, भलमनसाहत की कसौटी मनुष्य का अच्छा आचरण को माना गया है। आगे शॉर्ट क्वेश्चन है, शुद्धाचरण से क्या तात्पर्य है? धर्म की आड़ पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। तो इसका आंसर है, शुद्धाचरण से तात्पर्य है जीवन में बेईमानी न करना तथा किसी को दुख न देना। आगे प्रश्न है, साधारण आदमी को क्या वाजिब लगने लगता है और क्यों? धर्म की आड़ के आधार पर लिखिए। तो आंसर है, साधारण आदमी को जिस धर्म या व्यक्ति पर आस्था हो जाती है उसके लिए अपनी जान देना और अन्य किसी की जान ले लेना भी उसे वाजिब लगने लगता है। आगे प्रश्न है, धर्म एकता का माध्यम है, क्या आप इससे सहमत हैं? स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर है, धर्म ही एकता का माध्यम है। सभी धर्म यही सिखाते हैं, सभी इंसान एक हैं। इसलिए जब कभी विश्व के सभी नागरिक एकता के सूत्र में बंधेंगे तो धर्म के कारण ही बंधेंगे, परंतु जो लोग धर्म की आड़ में राजनीति चलाते हैं वे एकता को नष्ट करते हैं। तो इसी के साथ पाठ समाप्त होता है। आशा है आप लोगों को सारा क्वेश्चन आंसर समझ में आ गया होगा, और अगर अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। आगे मैं मिलूंगी नए पाठ के साथ। धन्यवाद।